हम अपने ओवोल्यूशन को कैसे पता करते हैं? सिंपल सी बात है, किट के थ्रू पता करते हैं, जो ओवोल्यूशन डेज को काफ़ी आसानी से बताती है, या फिर डॉक्टर के थ्रू हम अपने ओवोल्यूशन डेज को जानते हैं, या साथ में इनिटो किट भी अवेलेबल है मार्केट के अंदर, I know kit है, ढेर सारे इस तरह के मेथड्स हैं। ये सारे मेथड्स हैं पूरी तरीके से खर्चीले हैं। इन सारे किट में आपको अच्छा खासा पैसा लगने वाला है। गाइज, इस वीडियो के अंदर मैं एक घरेलू तरीका बताऊंगी। ये तरीका सभी महिलाओं पे आसानी से कह सकते हैं कि वर्क करता है। इस तरीके को जानने के लिए सबसे पहले ये होगा कि आपको अपना माइंडसेट करना होगा। कई बार घरेलू मेथड से हम चीज़ों को आसानी से जान लेते हैं, लेकिन हमें विश्वास नहीं होता है। तो वीडियो को कंफर्म देखने के लिए आपको मुझ पे विश्वास भी करना पड़ेगा। तो चलिए गाइस, इसी बात पे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपके साथ श्वेता और आप देख रहे हैं SAHELI CLUB। पहली बार अगर आए हैं चैनल पर तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर वीडियो को आप लाइक कीजिएगा। गाइज, ओवोल्यूशन डेज होने पे बहुत सारे लक्षण हमारे शरीर में अपीयर होते हैं। ये लक्षण कब से दिखने लगता है? जिस डेट को आपका पीरियड्स आया है उसके बाद 10 दिन आप काउंट कीजिए। कंसिडर कीजिए इस महीने आपको 10 तारीख को पीरियड्स आया, आपका ओवोल्यूशन डेज ऑटोमेटिक 20 तारीख से स्टार्ट हो जाएगा। जिस कारण क्या होता है, ओवोल्यूशन डेज स्टार्ट होने के बाद अगर आप अपने आपके घर में कंसिडर कीजिए थर्मामीटर है, थर्मामीटर जिससे हम अपने बॉडी का टेम्परेचर मेजर करते हैं, मोस्टली उसे फीवर के समय क्या टेम्परेचर चल रहा है उसे मेज़र करने में हम आमतौर पे इस्तेमाल करते हैं। अगर आपके घर में थर्मामीटर है तो सबसे पहले आप डेली मॉर्निंग में मेज़रमेंट स्टार्ट कीजिए। पीरियड समाप्त होने के बाद आप देखेंगी 4 से 5 दिन आपने मेज़रमेंट लिया, अगला एक नेक्स्ट डे ये होगा कि आपके टेम्परेचर में अचानक से चेंजेस आ जाएगी। वो बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं होती है, लेकिन 1 डिग्री सेल्सियस बहुत आसानी से आपका टेम्परेचर बढ़ जाता है। वो जो समय होता है सबसे पीक टाइम होता है आपके ओवोल्यूशन का, उस टाइम में ही आपको ट्राई करना चाहिए। अब ये है कि इसके साथ साथ भी और भी लक्षण अपीयर होते हैं, जैसे कि आपके मूड में बहुत ज़्यादा चेंजेस आना, यानी कि आप इस दौरान ओवोल्यूशन के दौरान महिलाएं अक्सर थोड़ा सा हैप्पी रहने की कोशिश करती हैं, उनका मूड अच्छा होता है। साथ ही साथ आपको ऐसा मर्जी करेगा कि आप टाइम बिताएं अपने हस्बैंड के साथ, इस तरह की चीज़ें आपकी अंदर से होती है, तो वो चीज़ें भी इंडिकेट करती है। साथ ही साथ अगर बात किया जाए खान पान के ऊपर, तो खाने में आपको मोस्टली इस समय में मीठा चीज़ ज़्यादा पसंद होता है, ऑटोमेटिक सा। हमें कई बार इस तरह की चीज़ें आती है कि महीने के अंदर क्रेविंग्स की बात करें तो थोड़ा सा इस तरह के बदलाव आते हैं। ओवोल्यूशन डेज़ में फ्रीज की ठंडी चीज़ें मत खाइए, फ्रीज में जो भी चीज़ें आप बाहर एक या डेढ़ घंटा रखने के बाद उसे खा सकती हैं। गाइस, जाने से पहले ये घरेलू मेथड जो मैंने बताया आप बहुत आसानी से मेज़र कर सकती हैं थर्मामीटर से। अगर अब भी कोई डाउट है, कुछ कन्फ्यूज़न कहीं से भी नज़र आ रहा है, सो गाइज़ मुझे नीचे कमेंट कीजिए। नेक्स्ट टाइम मैं आपके कमेंट को ज़रूर पिक करने वाली हूँ। Thanks for watching. तब तक के लिए bye bye and take care.